तो दो तरह की option होती है एक तो आइडियल सुलिशन बनते हैं और दूसरा नौट आइडियल सुलिशन तो आइडियल सुलिशन जो होते हैं उन्हें बोलते हो जियो ट्रॉपिक और उनकी सेप्रेशन करते हैं बाई फ्रेक्शनल डिस्टिडिशन तो जियो ट्रॉपिक मिक्चर में आप आइडियल सुलिशन को पढ़ लिए होते हैं जब रियक्टर्स को आपस में हल करो और उनकी इंटर मालेक्लर फोर्सेस चेंज ना हो उनका ऑलियम चेंज ना हो उनकी इंखालपी चेंज ना हो उन्हें गोलते हो जियोट्रॉपिक मिक्स्टर जैसे बैंजीन और टॉलरीम जैसे मेथेनोल और वाटर लेहादा चुछे दोनों का बॉइलिंग पॉइंट वही होगा जो असल में था वो ही होगा जो असल में था तो अपने बॉली पॉंट से उनको रधा किया सकते है और वाटिका बॉरिंग में था हं यह 100 पर ही पॉल करेगा, मतलग यह अपने बॉरिंग के इसाब से डिस्टील हो जाएंगे, सेपरेट हो जाएंगे, ऐसे इस इस फिर्ट हो जाएंगे, ऐसे फोलिया इस ग्रॉर्फट्राउटी, तो फ्रेंट्ट्राइशन क्या होती है, और ताइप आफ्टसटेशं इन विच कंपोनेंट गाप मिक्चर अर्फ क्रेंट्स इस वाहरा ओंगे तो आप इसे बहोते हो एक परेट्चनल दिस्टिशेंट्स इस प्रेक्शनल डिस्टिजिशन को इस ग्राव से समझाता हूं लाख को आप अलॉग एक्स एक्सिस परसंटेज कम्पोजिशन फ्लाट कर रहे हो और अलॉग वाक्सिस इस टम्परेचर अब हमके दें यहां पर A 0 है और इदर को A बढ़ता जा रहें 10, 50, 65, 100 और D इदर को 100 ह और इदर को जाते हुए कम रुटा जा रहें और A is more volatile, B is less volatile, जो more volatile होगा उसका boiling point कम होगा ज्यादा होगा ज्यादा होगा, अब देखिए हमने इनको लड़ा कैसे करें, आप जोगी देख वाइल करो, एड टम्परेचर जी, एड टम्परेचर जी, तो दो लेर्स बढ़ेगी, एक अपर लेर्स और एक लोवर लेर, अपर लेर के अंदर वेफर जादा होगी, मतलब ज्यादा होगी, जैसे आप देखिए, इस जी टम्परेचर पर दो पॉइंट से हैं, एक एच जिसके अंदर लिकवर्ड जादा हैं, और एक सी जिसके अंदर वेपर हैं, तो जो एच पॉइंट है ना, इसकी कम्पोजिशन वान है, और इस कम्पोजिशन वान पर तक्रीब तक्रीबल 10% A हैं और 90% B है, जबकि इसी का पॉइंट सी पर कम्पोजिशन है के, और के कम्पोजिशन पर तक्रीबल 65% A हैं और 35% B हैं मतलब, टम्परेचर एक है, एक ही टम्परेचर पर दो लेज, एक अपर एक लोर, जैसे कभी वाटर बॉइल हो रहाना, आप देखिए कर खुOoh सुझा, तो आपके हाथ जयदा भैट नहीं होते है, जैसे से हाथ नीचे लाते है जाते हो, आपके हाथ वेट हो जाते है क्योंकि, उपर लेर के अदर वेपर दें और जैसे से नितिया आते जा रहे हो उसके अदर रिक्वर्ट मुझूद है तो आप इस पॉइंट पर सी पॉइंट पर आप कहरे हो ए ज्यादा है बी काम है तो आप कंपोनेट्स को लेदा करने लिए कामियाग हो रहे हो बाइडे डिफरेंट मोर परसंटे अगली बार क्या दो अगली बार सिर्फ सिर्फ सी कम्पोजिशन पर के कंपोजिशन पर सीपॉइंट है इस पर जो वेपर कारे तो के दर लिए जयाद है और एक आwow बोले काम होगा आप चॉ बायारे इसलोट्त कॉंपोश्चिन या और वेपरs के लिए और उसके लिए कंपोशिचन के क्कması एन अब कंपोश्चिन के में में आ जे में ओर कराद है बहुत मैं क्क Sat ऐसे मैं आपको यह point explain कर रहा हूं कि हमने कहा two liquids A और B और completely miscible solution completely miscible solution मनाते हैं और temperature at point G G temperature पर G temperature पर जो distill होगा distill जो उपर ले रहे हैं तो उपर लेर के अंदर vapor जाद है मतलब A जाद है और जो residue होगा उसके अंदर greater percentage of B होगी यह इसके अंदर B की percentage ज्याद है अगली बार आप A की layer दुबारा ले जेते हो और इसके फिर distillation करते हो and now distillation is done at point X अब every time जो उपर लेर होगी distillate होगी उसमें greater percentage of A बढ़ती जाएगी और जो lower layer होगी उसमें B की percentage काम होती जाएगी or thus we can completely separate components by the process of distillation कर दे सकतरी जाएगी काम है